नमस्कार, आप सभी जुड़ चुके हैं eBSc से। तो आज के इस लेक्चर में आगे बढ़ेंगे। आज अपन विधि करेंगे स्वतंत्र चर को बदलने वाली विधि। इस विधि को करने के बाद में आपकी एक्सरसाइज नंबर फर्स्ट की सी कंप्लीट हो जाएगी। उसमें टोटल दस क्वेश्चन है और एग्जाम्पल्स है पाँच सात एग्जाम्पल्स आपको अपने आप करने हैं और क्वेश्चंस मैं बता दूंगा, तब आप एग्जाम्पल एकदम आसानी से कर लोगे। तो यह विधि क्या कहती है कि सबसे पहले इसमें एक मानक समीकरण होती है, वो तो पता ही होगा, पिछले वीडियो में चर्चा कर चुके हैं मानक समीकरण का। तो द्वितीय कोटि के रैखिक समीकरण का मानक रूप है d two y upon d x square plus p d y upon d x plus q y equal to r, जहाँ पी क्यू आर क्या है, एक्स के फलन है। तो यहाँ तक तो सभी को पता ही है। अब स्वतंत्र चर को बदलने वाली विधि को बताने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे आने वाली वीडियो उसे मिल जाए इसके कारण, और अपने दोस्तों को भी बताएं कि इस प्रकार का ये चैनल है और इसमें हमें पढ़ाया जाता है। अगर आपको बढ़िया लगे तो लाइक कीजिए वीडियो को और दोस्तों में शेयर कीजिए। और कोई कुछ भी प्रॉब्लम हो, छोटी या बड़ी, कुछ भी कोई छोटी से छोटी भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर देना, मैं उसका जवाब ज़रूर देने का प्रयास करूँगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र चर को बदलने वाली विधि, द्वितीय कोटि के रैखिक समीकरण का मानक रूप तो ये हो गया d two y upon d x square plus p d y upon d x plus q y equal to r. तो इसमें क्या है कि पी क्यू आर क्या है, एक्स के फलन है, पी क्यू आर एक्स के फलन है, वो सभी को पता है, पी क्यू आर में एक्स होता है। अब देखिए, माना स्वतंत्र चर एक्स को, यानी इसमें जो स्वतंत्र चर एक्स है अपॉन में एक्स स्क्वायर है, एक्स है अपॉन में, एक्स को जेड से परिवर्तित परिवर्तित करते हुए जहां जेड बराबर एफ एक्स को एफ एक्स तो अवकलन गणित से, यानी इसमें यह कह रहा है कि स्वतंत्र चर एक्स को जेड में परिवर्तित करना है। तो परिवर्तित करने के पश्चात एक्स की जगह जेड आ जाएगा, d two y upon d d z square plus p की जगह p one d y upon d z plus q की जगह क्यू वन और y equal to r one, यानी एक्स की जगह जेड आ जाएगा और पी की जगह पी वन, क्यू की जगह क्यू वन और आर की जगह आर वन नहीं आ जाएंगे। अब देखिए पी वन का फॉर्मूला क्या होगा, क्यू वन का फॉर्मूला क्या होगा और आर वन का फॉर्मूला क्या होता है। तो पी पी वन का फॉर्मूला भी याद करना पड़ेगा, क्यू वन का फॉर्मूला याद करना पड़ेगा और आर वन का फॉर्मूला भी याद करना पड़ेगा, तभी यह विधि आगे आसानी से हो पाएगी। तो देखिए पी वन का फॉर्मूला है d two z upon d x square plus p d z upon d x upon d z upon d x का होल स्क्वायर। ये है पी वन का मान, ये अपने को याद रखना है। और क्यू वन बराबर है q upon d z upon d x का होल स्क्वायर। अब ये क्यू कौन सा है, जो आपको समीकरण पुरानी वाली देर की है मानक रूप वाली, उसमें से क्यू उठाना है, उसमें से भी आर उठाना है। अब आर वन बराबर होगा r upon d z upon d x का होल स्क्वायर।
यानी Q1 और R1 का तो फॉर्मूला सिंपल है, Q1 बराबर होगा Q बटा D Z upon D X का होल स्क्वायर और R1 का होगा R बटा D Z upon D X का होल स्क्वायर। अब है P1, P1 का फॉर्मूला याद रखना है और Q1 और R1 का तो अपने आप याद हो जाएगा। तो P1 बराबर है D two Z upon D X square plus P D Z upon D X upon D Z upon D X का होल स्क्वायर। तीनों में अपॉन में सेम ही है, D Z upon D X का whole square, D Z upon D X का whole square, D Z upon D X का होल स्क्वायर। अब सपोज कीजिए कि समीकरण अपने पास मानक रूप से दिया हुआ होगा क्वेश्चन में, जैसे मानक रूप की समीकरण थी D two Y upon D D X square plus P D Y upon D X plus Q Y equal to R थी। अब उसको चेंज करना है जेड में, अब उसको चेंज करना है जेड में, तो जेड में चेंज करने के लिए सबसे पहले ये फॉर्मूले आने चाहिए, पी क्यू आर के फॉर्मूले बता दिए, ये तीनों याद होने चाहिए। इसके अलावा अगर अपन जेड का मान पूछ ले, यानी D Y upon D Z कैसे निकालेंगे और D two Y upon D Z square कैसे निकालेंगे, तो उसे निकालने के लिए हमारे पास साधारण सा एक फॉर्मूला है कि भाई D Z upon D X का होल स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर होगा, यानी जो मानक समीकरण से क्यू का मान आया था उसका स्क्वायर करना है और D Z upon D X का होल स्क्वायर करके उसे बराबर कर देंगे तो उससे अपने पास ये D Y D Z upon D X आ जाएगा और क्या आएगा हमारे पास जेड का मान आ जाएगा। तो अब देखिए क्वेश्चन में आपके एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा, तो वीडियो में बने रहिए आप लोग। तो स्टार्ट करते हैं अपन। ये बुक दिखा दूं मैं आप लोगों को कौन से नंबर पेज से स्टार्ट कर रहा हूँ। ये देखिए पेज नंबर 16 है, जहाँ पे एक्सरसाइज सेकंड फर्स्ट की बी थी, उसके नीचे विधि स्टार्ट हो रही है, स्वतंत्र चर को बदलने वाली विधि। तो उसमें यही दे रखा है, ये मानक समीकरण है और यहाँ देखिए इसे जेड में चेंज किया है, इसके पूरा चेंज किया हुआ बताया हुआ है। जेड में चेंज किया तो ये समीकरण बनी है और उसके बाद P1 का मान ये है, Q1 का मान ये है और R1 का मान ये है। उसके बाद में आपके एग्जाम्पल शुरू होते हैं। एग्जाम्पल्स इसमें है छः एग्जाम्पल्स है और एक्सरसाइज नंबर फर्स्ट सी आ जाती है। छः एग्जाम्पल्स आप लोगों को स्वयं करने हैं। उसके बाद में क्या आ जाती है एक्सरसाइज फर्स्ट सी। तो एक्सरसाइज फर्स्ट सी स्टार्ट करेंगे तो इसमें देखिए d equal to d by D X है, ये सभी को पता है, बराबर का चिन्ह होता है तीन लाइन। हल करना है, सीधे से क्वेश्चन दे रखे हैं दस और दस क्वेश्चन को इसी विधि से हल करना है। पहले z में चेंज करना है और फिर z में चेंज करते ही अपने P1 Q1 R1 change हो जाएगा, उन दोनों का फॉर्मूला बता दिया। और z वाला D Z upon D X वो कैसे आएगा वो भी आगे क्लियर हो जाएगा, यानी D Z upon D X का होल स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर करना है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास है वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square D two Y plus two X bracket one plus X square D Y plus four Y equal to zero. तो अब हम करते हैं नोट से दस के दस क्वेश्चन।
ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square d two y plus two x bracket one plus x square d y plus four y equal to zero है। तो सबसे पहले मानक समीकरण बनाने के लिए डी टू वाई का गुणांक होना चाहिए एक। तो अब इसे एक करने के लिए इस पूरे का भाग देंगे पूरी समीकरण में, तो पूरे का भाग देंगे तो ये बन जाएगा डी टू वाई प्लस यहाँ से एक ऊपर कट हो जाएगा, एक नीचे आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे होगा two x upon one plus x square d y plus four y upon one plus x square का whole square into y equal to zero. अब इस समीकरण में पी क्यू आर का मान पता ही होगा कौन सा होता है, ये डी वाई के साथ में होता है वो पी होता है, तो पी बराबर आ गया two x upon one plus x square, और वाई के साथ में होता है वो क्यू होता है, तो क्यू बराबर आ गया four upon one plus x square का होल स्क्वायर और इक्वल टू के राइट हैंड साइड में आर होता है, तो आर बराबर हो गया जीरो। अब देखिए सबसे पहले अपने को z निकालना है, यानी d z upon d x निकालना है, और उसी का ही बता रहा हूँ मैं। तो d z upon d x ये मानना है, ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है इसमें, बाकी सभी फॉर्मूले से हो जाएगा। तो d z upon d x का होल स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर करना है, ये क्यू निकाला था उसका होल स्क्वायर करना है, यानी होल स्क्वायर के रूप में लिखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे दिया हुआ है ये टू है यहाँ पे, तो क्यू बराबर four upon one plus x square का होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर के रूप में लिखेंगे तो यहाँ पे टू कर देंगे, तो two upon one plus x square का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर कर दिया। अब होल स्क्वायर को दोनों से दोनों तरफ कट जाएगा, तो d z upon d x बराबर two upon one plus x square आ गया, यहाँ तक आ गया। अब उसके बाद में एक तो निकालना है, इसका एक बार और अवकलन करना है, तो हमारे पास आ जाएगा d two z upon d x square, तो वो हमारे पास है four x upon one plus x square का होल स्क्वायर, और एक इसका करना है समाकलन ताकि z का हमारे पास आ जाए वैल्यू। तो d z upon d x है तो ये डी एक्स उस तरफ जाएगा एक्स की तरफ, तो यहाँ बच जाएगा d z equal to two upon one plus x square, d z equal to two upon one plus x square into d x. अब इन इसका दोनों तरफ कर देंगे समाकलन, तो आ जाएगा z का मान, तो z बराबर हो जाएगा log base e one plus x square. तो इस प्रकार से हमारे पास d z upon d x का फॉर्मूला आ गया, मतलब वैल्यू आ गई, और d two z upon d x square की वैल्यू आ गई और z की वैल्यू आ गई। अब पी वन क्यू वन और आर वन के फॉर्मूलों में वो वैल्यूज़ अपने को चाहिए, तीनों वैल्यूज़ तभी अपन ने निकाली है। तो P one equal to formula होता है d two z upon d x square plus P d z upon d x upon d z upon d x का होल स्क्वायर। ये देखिए तीनों वैल्यू काम में ली है तो पहले निकाल ली, तो इसी प्रकार से पहले निकालनी है। तो इन तीनों की वैल्यू रखेंगे और पी की वैल्यू लिखेंगे, पी की वैल्यू जो पहले बताई थी वही रखनी है। अभी तक समीकरण को परिवर्तित नहीं किया z में।
तो p की वैल्यू और इन तीनों की वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास p1 की वैल्यू आएगी ज़ीरो। सॉल्व करते हैं तो p1 की वैल्यू ज़ीरो आएगी। और Q1 बराबर होता है q बटा d z upon d x का होल स्क्वायर, q का मान रखेंगे और नीचे d z upon d x का होल स्क्वायर का मान रखेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी Q1 की वन। और आर वन बराबर आर बटा d z upon d x का होल स्क्वायर इक्वल टू आएगा ज़ीरो, इसका मान भी हमारे पास ज़ीरो आएगा क्योंकि आर बराबर ज़ीरो था तो ज़ीरो अपॉन कोई संख्या होती है तो ज़ीरो ही आता है। अतः अभिष्ट समीकरण बन जाएगी d two y upon d z square plus P one d y plus Q one y equal to R one. ये थी अभिष्ट समीकरण। तो अभिष्ट समीकरण में इन सभी का मान रख देंगे P one Q one R one का। P one Q one R one का मान रखेंगे तो हमारे पास यहाँ से बनेगी समीकरण d two y upon d x square plus y equal to zero. ये समीकरण बन गई। अब इस समीकरण के सहायक समीकरण निकालेंगे और इसका सी एफ निकालेंगे, वही हमारा आंसर होगा। तो सहायक समीकरण निकालेंगे तो सहायक समीकरण सबसे पहले y कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा d two upon d z square, इसे अपन कैपिटल डी स्क्वायर लिख सकते हैं और यहाँ पे प्लस वन बचेगा और ब्रैकेट बार बचेगा y इक्वल टू ज़ीरो हो गया। अब सहायक समीकरण d की जगह m रखेंगे तो m square plus one equal to zero हो गई सहायक समीकरण और m का मान आएगा दो, m बराबर प्लस आयोटा माइनस आयोटा, उससे सी एफ निकलेगा y equal to C one cos z plus C two sine z, C one cos z plus C two sine z, z में है इस बार देख लेना। अब इस अब यहाँ पे z का मान है वो रखेंगे जो अपन ने पीछे सॉल्व किया था, समाकलन करके जो z की वैल्यू निकाली थी वो मान यहाँ पे रख देना है। Z बराबर log base e one plus x square निकाला था, वही मान आगे रखना है। तो यहाँ पे हो जाएगा y बराबर C one cos log one plus x square plus C two sine log one plus x square, ये होगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो विधि मुझे लगता है कि सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चों के समझ में आ चुकी है एक बार में भी, और जिन बच्चों के नहीं समझ में आई है तो आगे और नौ क्वेश्चन और है वो करेंगे तो उनसे समझ में आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये विधि है, समझ में आए तो बताना, कमेंट करना, और नहीं भी आई तो भी कमेंट करना। कमेंट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मुझसे पता चलता है कि क्या आपके चल रहा है और क्या मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर टू है x cube minus x d two y plus d y plus n square x cube into y equal to zero. सबसे पहले इसे मानक समीकरण बनाएंगे तो इसका कोफिशिएंट है, इसका गुणांक होगा एक, तो इसका भाग देंगे पूरी समीकरण में। तो d two y plus one upon x common ले लिया, x square minus one d y plus n square x square upon x square minus one into y equal to zero. ये मानक समीकरण आ गई और इसमें से ये हो जाएगा पी, ये हो गया क्यू और ये हो गया आर।
तो p की वैल्यू हमारे पास आई one upon x bracket x square minus one, q equal to n square x square upon x square minus one and r equal to zero. अब माना d z upon d x का होल स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर, यानी ये क्यू है इसका स्क्वायर मानना है, तो यहाँ पे क्यू का स्क्वायर मानेंगे तो d z upon d x का होल स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर। अब यहाँ भी स्क्वायर और यहाँ भी स्क्वायर है, पिछले वाले में तो स्क्वायर नहीं था तो स्क्वायर बनाया था, इसमें स्क्वायर ऊपर है तो अब नहीं बनाएंगे, तो स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा, तो d z upon d x बराबर एन एक्स और इस पर आ जाएगी स्क्वायर रूट, अंडर रूट आ जाएगा, तो इसकी पावर वन अपॉन टू लिख देंगे। अब इसका एक बार और अवकलन करेंगे तो d two z upon d x square अवकलन करके देख लेना, और उसका मान आएगा minus z upon x square minus one की पावर तीन बटा दो। फिर वापस यहाँ पे आएंगे और इस डी एक्स को उस तरफ गुणा करवाएंगे और उसका समाकलन कर देंगे, तो डी जेड बराबर एन बाहर ले लिया अचर था, समाकलन एक्स डी एक्स बटा एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर वन बाई टू, तो इसका समाकलन साधारण सा हो जाएगा जेड बराबर n root z square minus one, ये जेड का मान आ गया तो लास्ट में एकदम काम आएगा। अब पी वन की वैल्यू निकाल लेते हैं, जिसमें ये वैल्यू और ये वैल्यू रखनी थी। तो अब बार बार मैं फॉर्मूला पी वन का नहीं बोलूँगा, सीधे ही वैल्यू बता दूंगा। तो P one equal to d two z upon d x square plus P d z upon d x upon d z upon d x का होल स्क्वायर। तो पी वन में ये सभी मान लिखेंगे तो उसकी वैल्यू आएगी ज़ीरो, और क्यू वन की वैल्यू है वन और आर वन की वैल्यू है ज़ीरो। तो अभिष्ट समीकरण थी हमारे पास d two y upon d z square plus P one d y upon d z plus Q one into y equal to zero equal to R one. तो इन सभी की वैल्यूज़ रखेंगे तो हमारे पास समीकरण बनेगी। समीकरण बनी है हमारे पास d two y upon d z square plus y equal to zero. इसकी सहायक समीकरण बनाएंगे। अब दोनों में से वाई कॉमन लिया तो d square plus one into y equal to zero, सहायक समीकरण बन गई m square plus one equal to zero. तो एम के दो मान आ गए, प्लस आयोटा माइनस आयोटा, तो सी एफ बन जाएगा इसका y equal to c one cos z plus c two sine z. अब इस जेड का मान रख देंगे जो पहले निकाला था, x root x square minus one था, तो y equal to c one cos x root x square minus one plus c two sine x root x square minus one, इसका आ जाएगा आंसर। तो साधारण से प्रश्न है तो सभी को करने हैं। इसमें यहाँ पे एक अन और था तो वो अन किस में, सी वन में काउंट हो गया। ऐसा मत कहना कि भी अन था अन लिखा नहीं तो एन सी टू में काउंट हो गया और इसमें सी वन में काउंट हो गया। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन है।
Third question, d two y minus one upon x d y plus four x square y equal to x की पावर फोर। अब इसमें आ गया आर का मान, आर का मान आ गया तो पी आई निकालना पड़ेगा। पिछले क्वेश्चन में आर का मान जीरो था, इसलिए क्या था सी एफ निकालते ही वाई का मान आ जाता। अब इसमें पी आई का मान निकालना पड़ेगा, फिर वाई का मान आएगा C F plus P I. पिछली एक्सरसाइज में भी ऐसा हुआ था और इसमें भी ऐसा है। सभी एक्सरसाइज एक दूसरे से कोरिलेट रखती है, यानी रिलेशन आया सभी एक्सरसाइज में कुछ ना कुछ पार्ट आता है इसका। तो P का मान हो गया इसमें देखिए डी टू वाई का गुणांक एक है, इसलिए ये वो समीकरण हो गई, मानक समीकरण ही है। तो P का मान है माइनस का वन अपॉन एक्स, क्यू का मान है फोर एक्स स्क्वायर और आर का मान है एक्स के पावर फोर। अब मान लिया d z upon d x square बराबर फोर एक्स स्क्वायर, दोनों स्क्वायर में है तो स्क्वायर करने की जरूरत नहीं है। तो d z upon d x equal to two x आ गया, जिससे जेड निकाल लेंगे, जेड बराबर एक्स स्क्वायर, जेड बराबर देखिए डी जेड बराबर टू एक्स डी एक्स, अब दोनों तरफ समाकलन किया तो जेड बराबर एक्स स्क्वायर आ गया, और इसका एक बार अवकलन और किया तो d two z upon d x square equal to आ गया टू। अब इस समीकरण है हमारे पास पी वन, सीधा पहले पी वन का मान निकाला है, अब इस समीकरण नहीं पी वन का मान निकाला है, तो पी वन का मान आ गया जीरो और क्यू वन का मान है वन और आर वन का मान है एक्स स्क्वायर अपॉन फोर। अब इस समीकरण अब नीचे लिखी है, नीचे d two y upon d z square, इन तीनों का मान रखेंगे तो plus y equal to z by four आएगा। तो इन दोनों में से डी कॉमन ले, वाई कॉमन ले लिया तो d square plus one into y equal to z by four. सहायक समीकरण बनेगी m square plus one, m के दो मान आएंगे प्लस आयोटा माइनस आयोटा। अब इसका सी एफ क्या होगा, सी एफ हो जाएगा c one cos z, C F बराबर c one cos z plus c two sine z. Z का मान लिख देंगे, जेड का मान एक्स स्क्वायर था तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर रख दिया। अब इसका पी आई और निकालेंगे, पी आई और निकालेंगे तो पी आई इसमें मैं पूरा मेथड नहीं बताऊंगा क्योंकि लंबा मेथड है, तो इस Playlists को शुरुआत से देखिएगा ताकि आपको पी आई निकालना आ जाए, पी आई याद करना आ जाए। तो पी आई बराबर एक बटा चार bracket one plus d square plus one into z, ये ऊपर आएगा इसकी पावर माइनस हो जाएगी, अब इसका माइनस हो जाएगी तो अब इसका ये बन गई सीरीज, सीरीज को ओपन करेंगे तो one minus d square into z आएगा और आगे एज इट इज़ पड़ा है तो वन बाई फोर और इसे अंदर मल्टीप्लाई करवाया और ये डिफ्रेंशिएशन कर दिया दो बार इसका, और ये जेड का जेड पड़ा है तो one by four z equal to z by four आ गया इसका पी आई का मान। तो वाई इक्वल टू हल होता है C F plus P I, दोनों को जोड़ेंगे y equal to c one cos x square plus c two sine x square plus x square by four, यानी जेड का मान रख दिया यहाँ पे एक्स स्क्वायर बाई फोर, ये इसका आंसर हो जाएगा कंप्लीट क्वेश्चन नंबर थ्री का।
Next question number four, d two y minus eight e की power two x plus two bracket d y plus four e to the power four x into y equal to e to the power six x. तो p का मान निकालें सबसे पहले, क्योंकि मानक समीकरण है। P equal to होगा, p का मान आएगा ये रहा p का मान, और ये q का मान है और ये r का मान है, तो इन तीनों मानों को रख दिया यहाँ पे। अब मान लीजिए d z upon d x square equal to four e to the power four x, दोनों स्क्वायर में ही है तो स्क्वायर दोनों से कट जाएगा, तो d z upon d x यहाँ पे अंडर रूट आएगा, मतलब कहने का है तो d z upon d x ये स्क्वायर हटेगा तो यहाँ अंडर रूट आएगा, तो इसका मान आएगा दो, इसका मान आएगा e to the power two x. तो d z upon d x equal to z two e to the power two x है, तो z का मान लिख दिया सीधा ही मैंने, डी एक्स को यहाँ पे गुणा करवा के समाकलन करवा दिया दोनों तरफ, तो z इक्वल टू आई हमारे पास e to the power two x, और इसका एक बार और अवकलन कराया तो d two z upon d x square equal to four e to the power two x. अब पी वन की वैल्यू निकालेंगे, उसी फॉर्मूले में रखेंगे मान सभी के, तो पी वन के मान हमारे पास आएगा लास्ट में, पी वन का मान है माइनस फोर, क्यू वन का मान वन और आर वन का मान है z by four, R one का मान है जेड बाई फोर। अब देखिए, अब इस समीकरण में इसका मान रखेंगे, d two y upon d z square minus का four d y upon d z plus y equal to z by four. इन तीनों में से क्या लेंगे, वाई कॉमन लेंगे, तो d square minus four d plus one into y equal to z by four. इसकी सहायक समीकरण बनाएंगे m square minus four m plus one, m square minus four m plus one, इसकी बनाएंगे सहायक समीकरण इक्वल टू जीरो। तो एम के दो मान आएंगे, एम बराबर two plus I plus root three और टू माइनस रूट थ्री, तो इससे सी एफ आ जाएगा हमारे पास, C f equal to e to the power two z bracket C one cos hyperbola z root three plus C two sine hyperbola z root three. अब इसका पी आई निकालेंगे क्योंकि ये वाले टर्म बच गई, तो P I equal to one upon d square minus four d plus one into z by four. इस पूरे को ऊपर ले जाएंगे और इसमें से क्या कॉमन लेंगे, फोर कॉमन लेंगे, तो one by four bracket one minus four d plus d square की होल पावर होगी माइनस वन इंटू जेड। अब इस सीरीज़ को ओपन करेंगे तो one plus four d minus d square into z. अब इस जेड को अंदर कराएंगे, अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो जेड, और यहाँ पे एक बार डिफ्रेंशिएशन, यहाँ पे दो बार डिफ्रेंशिएशन, दो बार अवकलन करना होगा, उसके बाद में सॉल्व होगा, तो इसका मान आएगा z by four plus one. तो y equal to C f plus P I, तो y equal to C f और पी आई को जोड़ देंगे तो e to the power two e to the power two x और bracket C one cos hyperbola e to the power two x root three plus C two sine hyperbola e to the power two x root three plus e to the power two x upon four plus one, ये आंसर आएगा इसमें। लास्ट में z का मान भी इसमें रख दिया, z का मान हमारा आया था E to the power two x. तो ये आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे पास है d square minus cot x into d y minus sine square x y equal to cos x minus cos cube x. तो डी टू वाई का गुणांक एक है, इसलिए ये मानक समीकरण है, लेकिन फिर भी इस तरफ सॉल्व करेंगे, इस तरफ सॉल्व करेंगे कोस एक्स कॉमन लेंगे one minus cos square x, और अब इसका निकालेंगे पी क्या है माइनस का कोट एक्स, क्यू क्या है माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, और आर क्या है cos x bracket one minus cos square x, इसको ये लिख दिया साइन स्क्वायर एक्स, यानी cos x into sine square x, r का मान आ गया। अब मान लेंगे क्या d z upon d x का होल स्क्वायर बराबर हो जाएगा क्यू स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा प्लस, ये स्क्वायर का स्क्वायर ही पड़ा है। माना d z upon d x का whole square equal to sine square x, तो d z upon d x equal to sine x आ गया, और जेड का मान आ गया माइनस का कोस एक्स, और d two z upon d x square आ गया कोस एक्स। पी वन का मान इससे आया हमारे पास जीरो, और क्यू वन का मान है माइनस का वन, और आर का मान है जेड, आर का मान जेड कैसे आया है, आर बराबर है कोस एक्स, हमारे पास जेड का मान था कोस एक्स, तो यहाँ पे लिख दिया जेड। अब इस समीकरण थी तो वो बनेगी d two y upon d z square minus का वाई इक्वल टू जेड, यानी अब इस समीकरण में मान रखने के पश्चात ये आ रही है समीकरण। तो इससे वाई कॉमन लेंगे तो d square minus one into y equal to z, और इसकी सहायक समीकरण होगी m square minus one equal to zero, m के मान आएगा प्लस वन और माइनस वन, जिससे सी एफ हो जाएगा c one e to the power z plus c two e to the power minus z, z का मान रखेंगे माइनस का कोस एक्स और इस तरफ कोस एक्स हो जाएगा, तो सी एफ आएगा c one e to the power minus cos x plus c one e to the power cos x, यानी सी टू कर दो चाहे सी वन कर दो, कांस्टेंट है कुछ भी करो। पी आई का मान देखिए one upon d square minus one into z equal to आएगा माइनस, ये ऊपर जाएगा और, और वन माइनस डी स्क्वायर की whole power minus one into z, इन दोनों में से पहले माइनस कॉमन लिया उसके बाद में ऊपर गए, इंटू जेड इक्वल टू आएगा, इसका मान आएगा, इस सीरीज़ को ओपन करेंगे, ओपन करेंगे उसके बाद सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस जेड, जेड का मान है कोस एक्स, तो माइनस कोस एक्स आ गया पी आई का मान। तो वाई इक्वल टू सॉल्यूशन होता है हमारे पास y equal to C F plus P I, तो y equal to c one e की power cos x plus c two e की पावर माइनस कोस एक्स माइनस का कोस एक्स। ये हो गया क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तो नेक्स्ट वीडियो में इसके पांच क्वेश्चन और कर लेंगे। तो धन्यवाद सभी का जो बच्चे यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आए हैं।